घर की construction की पूरी डिटेल का आज थर्ड पार्ट है, जिसमें आज मैं आपको बताने वाला हूँ कितने टाइप के contractor आप हायर कर सकते हो। और साथ ही साथ कैसे चूज करना है कि आप बेवकूफ़ नहीं बनो कि contractor आपको बेवकूफ़ बना के काम छोड़ के चला जाए। लेबर का जो लेबर contractor रहता है उसका क्या रेट चल रहा है 2024 में मटेरियल contractor का, और क्या क्या काम करके वो देगा, ये वीडियो में क्लियर करेंगे। थर्ड पार्ट है, पहले दो पार्ट जिन्होंने नहीं देखे हैं वो देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, अलग से प्लेलिस्ट बना दी है घर की पूरी डिटेल शुरू से एंड तक हर एक काम, 100 से 200 वीडियो आएंगी जो आपको सिखा के जाएंगी कैसे घर बनाना है। सबसे पहली चीज़ है टाइप ऑफ contractor. क्या दो ही टाइप के contractor आपके काम लेते हैं। एक होता है लेबर contractor, मतलब लेबर वो लाएगा और आपको मटेरियल उसको देना है। फिर दूसरा है फुल मटेरियल और लेबर, मतलब लेबर भी उसकी, मटेरियल भी उसका, आपको बस पे करना है। ये दो तरीके के घर की construction होती है। अब मैं बताता हूं लेबर contractor किनको हायर करना है। लेबर contractor वो हायर करें जिनको construction का नॉलेज हो, मतलब मटेरियल कहाँ से लाना है, क्वालिटी का मटेरियल कौन सा रहेगा, तो वो सस्ता भी मिलेगा आपको और आप दोगे और लेबर वो लेके आएगा, आपका घर का काम अच्छे से हो जाएगा। अगर आपको नॉलेज नहीं है कि मटेरियल कहाँ से लाना है, सस्ता कहाँ से मिलेगा, क्वालिटी का मटेरियल कौन सा है, तो फुल मटेरियल आपको देना चाहिए मेरे ख्याल में। contractor अच्छा होगा तो आपको वो अच्छे से काम करके देगा। अभी होता क्या है, contractor चूज करना हमें नहीं आता। हम क्या करते हैं, जो हमें सस्ता रेट देता है contractor, उसी contractor को हम हायर कर देते हैं। वो सबसे बड़ी गलती होती है घर की construction में। हमेशा contractor वही हायर करना जिसका पुराना काम आपने देखा हो, जिसके बारे में आपको नॉलेज हो, और मतलब एक बार बिना काम पुराना काम देखे contractor को कभी काम नहीं देना। एक बार उसका पुराना काम देख लो, उसके बाद उसके साथ एग्रीमेंट कर लो कि वो किस प्राइस में हमें काम करके देगा और उस काम में हमें क्या क्या करके देगा, तो फिर वो सही रहेगा, घर की construction सही से होती है। नहीं तो बाद में क्या दिक्कत आती है, contractor आप ऐसे हायर कर लेते हो, रेट आपने पंद्रह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट कर लिया अगर बाई चांस, तो बाद में वो बोलता है कि पंद्रह सौ रुपये स्क्वायर फीट में ये मैं ये इतना करके देना था, माउंटी उसमें नहीं आती है, पैरापिट बॉल नहीं, सीढ़ी उसमें नहीं आएगी, तो ये दिक्कतें आती है। मैं आगे बताता हूँ क्या क्या काम करके देते हैं रेट में। अभी मैं रेट रेट की बात करता हूँ, तो जो लेबर contractor रेट लेता है इस समय वो आपका 180 से 230 रुपया पर स्क्वायर फीट है। इसमें वो करके क्या देगा, देखो ये एक स्टोरी का मैं बता रहा हूँ, वो फुटिंग खोद के आपको देगा। ये मैं लेबर की बात कर रहा हूँ, वो फुटिंग से शुरू करेगा और पैरापिट तक जाता है। क्या क्या उसमें प्लास्टर भी उसका आएगा, आरसीसी भरेगा, कॉलम, वो मतलब जो भी काम रहेगा, शटरिंग का मटेरियल उसका रहता है, लेबर खुद उसकी रहती है, और जो भी इंस्ट्रूमेंट चाहिए होंगे, वाइब्रेटर हो गया, छीनी हथौड़ा, बेलचा, ये सब चीज़ें उसकी रहती हैं। रेट है 180 से 230 रुपये पर स्क्वायर फीट। आपकी स्टेट में जो भी हो तो उससे पहले बात कर लेनी है कि आपने हमें फुटिंग भी करके देनी है, कॉलम भर के देने हैं, प्लिंथ करके, फिलिंग, ब्रिक वर्क, स्लैब, फिर उसमें प्लास्टर। और दिक्कत आती है कि पहले बात नहीं की होती है, वो फिर पैरापिट का अलग रेट रहता है। तो आपको पूछ लेना है कि इस रेट में पैरापिट है कि नहीं, तो अलग से होगा तो अलग से पे करना है, मोंटी का अलग से। तो ये सब चीज़ें आपको प्लास्टर का कभी कभार ये होता है, तो ये लेबर रेट में यही आपको मिलता है 180 का जो 230 तक रेट है। फुल मटेरियल में इस समय रेट चल रहा है तेरह सौ रुपये से साढ़े सोलह सौ रुपया पर स्क्वायर फीट, तेरह सौ से साढ़े सोलह सौ रुपया पर स्क्वायर फीट। तो इसमें आपको क्या होता है, फुल मटेरियल मतलब इसमें शुरू से अंत तक आपकी जो भी फिनिशिंग रहती है, टाइल उसको लानी, मतलब हर चीज वो आपका क्या करेगा, आपको नक्शा बना के देगा, आपके लिए सब कुछ करेगा और लास्ट में टाइलिंग, फ्लोरिंग, पेंट, पुट्टी सब कुछ करके दरवाजा लॉक करके आपको की देके जाएगा। मतलब कंप्लीट काम सोलह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट में हो जाता है, ठीक है। ये हो गया फुल मटेरियल वाला। फिर साथ ही साथ आपको क्या करना है, उसको भी पूछ लेना है कि वो क्या क्या काम करके देगा। फुल मटेरियल में देखो, जो बाहर का सेप्टिक टैंक होता है वो इंक्लूड नहीं होता है, कभी कभार बाउंड्री वॉल जो रहती है वो इंक्लूड नहीं होती है, गेट इंक्लूड नहीं होता है प्राइस में। तो ये चीज़ें पहले क्लियर कर देनी है, एक एग्रीमेंट बनाना है। इसलिए मैं बोलता हूँ एग्रीमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कल वीडियो उस पर लाई थी कि एग्रीमेंट में डालना क्या क्या है। तो एग्रीमेंट बना लेना है, अपनी स्लैब नपवा लेनी है, तो फिर उसकी घर की construction करवानी है। और कभी भी देखो लोग क्या करते हैं, contractor से ही अपनी ड्राइंग या प्लान वो करवाते हैं, वो नहीं करना। ड्राइंग आपको खुद से, मेरे ख्याल में ड्राइंग आपको खुद से बनवानी है, किसी आर्किटेक्ट से अच्छी सी ड्राइंग बनाओ। आपको जब ड्राइंग आपने पर वो कर दी कि यही हमें ड्राइंग चाहिए, फिर उसके बाद contractor को हायर करना शुरू करो, उसको ड्राइंग दिखाओ ये घर हमने बनाना है। इसका देखो हमारे जो आर्किटेक्ट है उसने स्लैब एरिया हमें बता दिया होगा कि दो, दो हज़ार स्क्वायर फीट है, इक्कीस सौ, इक्कीस सौ स्क्वायर फीट है। तो वो हमें किसी contractor को दिखाना है जिसको आप हायर करने वाले हो। फिर उसको बोलना है कि इसका हमें टोटल खर्चा कितना पड़ेगा, मतलब 2000 स्क्वायर फीट है, आप 1500 रुपया पर स्क्वायर फीट ले रहे हो, वो पूरा हमें यहाँ लिख के दो, क्योंकि लिख के दो कि कितना खर्चा पड़ेगा और उस खर्चे में आप हम, आप हमको करके क्या क्या दोगे। तो उससे क्या होता है, आप दोनों में ट्रांसपेरेंसी रहती है, ना contractor आपको बेवकूफ़ बना सकता है ना कुछ। और साथ में अगर आपने contractor का पुराना काम देखा होगा तो आपको उसकी क्वालिटी का पता चल जाएगा कि उस क्वालिटी में जो पंद्रह सौ रुपया वो बोल रहा है उसमें वो वो काम करके देगा नहीं देगा। बाद में दिक्कत क्या आती है, कुछ contractor क्या करते हैं, वाइब्रेटर यूज नहीं करते घर की construction में। तो आपको पहले बोल देना है कि क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, वाइब्रेटर आपको यूज करना है, हनी कॉम उसको नहीं आने देना है। ये हनी कॉम होता है, ये सामने आप जो देख रहे हो, ये मोस्टली क्या करते हैं contractor अपनी construction में लाते ही लाते हैं। तो ये लाएंगे तो ये घर की construction थोड़ी खराब होती है, तो ये नहीं करने देनी है। तो ये चीज़ें उसको पहले बोल देनी है। और साथ ही साथ contractor वही हायर करना जिसने पहले एक दो काम नहीं पकड़ा हो। मतलब मेरे ख्याल में वही contractor अच्छा रहता है जो मतलब आपका घर की construction पकड़ रहा है तो आपके घर की ही construction करे। उससे क्या होता है, एक तो काम बहुत जल्दी होता है, दूसरा क्वालिटी में काम होगा, क्योंकि contractor वहां रहेगा, उसको अपने नाम की फिक्र होगी तो वो अच्छे से काम करेगा।
अगर दो तीन घर की construction का काम उसने पकड़ के रखा है तो कभी वो वहाँ जाएगा, कभी वहाँ जाएगा। तो अगर आपके काम डिले भी होता है और दूसरा क्वालिटी भी ख़राब होती है। अगर क्वालिटी ख़राब आप contractor को बोलोगे, वो लेबर को बोलेगा कि क्या किया, तो ये सब चलता रहता है, एक दूसरे पे ब्लेम डालते रहते हैं। तो इसीलिए मैं बोलूँगा contractor वही हायर करो जो एक काम ले। भले अगर आप दो मतलब ले सकते हैं contractor, दो तीन काम कर सकता है, उसकी बात है, वो आपको निकाल के देगा काम, लेकिन उसको बोल दो कि छः से सात महीने में हमारी घर की construction खत्म होनी चाहिए, वो एग्रीमेंट पे लिखवा लो और क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। और जो भी एक्स्ट्रा चार्जेस होंगे, मतलब लगा लो जो काम एग्रीमेंट में आपने नहीं लिखा है कि ये ये हमें करके देगा इस रेट में, उसके अलावा हम आपको खर्चा चार्जेस देंगे और जो लिखा है उसका कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं होगा कि अगर बाई चांस मटेरियल का भाव ये बढ़ रहा है तो देखो contractor बाद में करते हैं कि मटेरियल अभी मटेरियल का भाव बढ़ गया तो अभी ये रेट चेंज करना पड़ेगा, इसलिए एग्रीमेंट बनाया, उस पर सब कुछ लिख देना, ये दिक्कत बाद में नहीं आएगी। और जब भी घर की construction करवा रहे हो, जैसे मैंने कहा ड्राइंग तो सब कुछ बनानी है, हर एक ड्राइंग आपके पास होनी चाहिए स्टील की, आपके कंक्रीट कौन सा ग्रेड का डलेगा, कैसे कैसे, पूरी हर चीज़ की डिटेल होनी चाहिए, फिर contractor को काम दो। Contractor पे भरोसा मत के मत दो, क्योंकि जो contractor है मतलब टेक्निकल इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है, क्योंकि एजुकेशन कुछ contractor होंगे जिन्होंने एजुकेशन डिप्लोमा बीटेक की है तो अच्छा है, वो तो आपका घर की construction अच्छे से करेंगे। जिन्होंने ये स्टडी वगैरह नहीं की है तो वो पुरानी construction जो उन्होंने की होती है उसी हिसाब से चलते आ रहे हैं, तो आपकी क्वालिटी में भी कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं और टेक्निकल स्पेसिफिकेशन में भी। इसीलिए मैं बोलता हूँ ड्राइंग आर्किटेक्ट से बनानी है और पूरी ड्राइंग रखनी है, और आर्किटेक्ट ऐसा होना चाहिए जो आपके भरोसेमंद हो, मतलब बीच में विजिट करे, अगर contractor ने काम खराब किया तो contractor को बोले, ये नहीं हो। मोस्टली मैंने देखा है इंडिया में contractor और आर्किटेक्ट अपनी दोनों सानगान कर लेते हैं, अपनी बॉन्ड बना लेते हैं, और थोड़ी बहुत गलती चल रही भी हो तो आर्किटेक्ट इग्नोर कर देता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, आर्किटेक्ट अलग अलग रखो, contractor अलग रखो। जब आप contractor को बोल देते हो कि आप ही ड्राइंग ले आओगे, आप ही सब कुछ करोगे, तो फिर वो दिक्कत आने वाली है, क्योंकि आपको नॉलेज होता नहीं है घर की construction का और वो दिक्कतें बढ़ती रहती हैं। तो इसीलिए ये सीरीज़ शुरू की है, आज थर्ड पार्ट था, ऐसे ही घर की construction में पार्ट्स लेते आऊँगा। तो अभी कल से मटेरियल की हम क्वालिटी चेक करना शुरू करेंगे, जो भी मटेरियल घर की construction में यूज़ करना है उसमें क्या-क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, और हाउस construction की Consultation लेना चाहते हो तो वो सामने आप डिटेल देख रहे हो, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल देता हूँ, तो वो भी देख लो। और पुराने पार्ट्स ज़रूर देखो कि आपको पूरा पता चलेगा कि पहला स्टेप ड्राइंग बनाना है, दूसरा एग्रीमेंट, तीसरा contractor हायर करना, रेट क्या है, ये सब चीज़ें। ठीक है, अभी मैं लेता हूँ अलविदा, ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। और कोई क्वेश्चन रह गया, कोई डाउट रह गया, कमेंट करो, मैं क्लियर कर दूंगा।